Hello friends, welcome to my channel. कैसे हो आप लोग? आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम बनाएँगे palak paneer और palak paneer बनाना काफ़ी ज़्यादा आसान है। पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा। आपको वीडियो पसंद आए प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, साथ में चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और सब्सक्राइब करने के बाद बेल बटन भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो डालूँ तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पर लिया है 500 ग्राम पालक और इसको मैंने अच्छे से साफ़ कर लिया है। मतलब इसमें डंठल वगैरह होते हैं जो बड़े बड़े उसको हटा देना है और जो खरपतवार होते हैं जो घास वगैरह होता है उसको भी साफ़ करके ले लेना है। तो यहाँ पर मैंने 500 ग्राम लिया है। इसको हम धो लेंगे ऐसे ही, अभी काटना नहीं है हमें इसे। तो हमने यहाँ पर धो कर ले लिया है और यहाँ मैंने कढ़ाई में एक चम्मच तेल डाला है और ये मैंने सरसों का तेल लिया है और एक छोटी चम्मच जीरा। जीरा को ब्राउन होने देंगे। जैसे ही जीरा ब्राउन हो जाए इसमें हम डालेंगे प्याज। तो ये मैंने एक मीडियम साइज़ का प्याज लिया है और गैस के फ्लेम को भी मैंने मीडियम पे रखा है। प्याज को हम हल्का ब्राउन होने तक पका लेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं करना है। इसके बाद यहाँ पर मैंने 10 से 12 लहसुन की कलियाँ ली है और 4 से 5 हरी मिर्च लिया है। इसको मैंने ऐसे ही हरी मिर्च को रफली तोड़ लिया है और लहसुन को भी ऐसे ही मैंने साबुत डाला है। और यहाँ पर एक टमाटर है, ज़्यादा नहीं है, एक ही है। टमाटर को मैंने इसे काट कर डाला है। अब हम टमाटर को गलने देंगे। इसके बाद हम डालेंगे इसमें नमक स्वाद अनुसार। और अब हम मसाले डाल देते हैं। तो यहाँ हम सूखे मसाले लेंगे, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर आधी छोटी चम्मच, धनिया पाउडर आधी छोटी चम्मच और गरम मसाला आधी छोटी चम्मच। ज़्यादा मसाला इसमें हम नहीं डालेंगे, इसमें बहुत ज़्यादा मसाले की ज़रूरत नहीं है। तीखा के लिए हमने यहाँ पर हरी मिर्च डाला है थोड़ा ज़्यादा। और अब हम इसको दो मिनट तक भून लेंगे मसाले के साथ। इसके बाद यहाँ पर हम डालेंगे पालक। तो सारा पालक ऐसे ही आपको डाल देना है। आप चाहे तो काट कर डाल सकते हैं, मैं यहाँ पर इसको ऐसे ही डाल रही क्योंकि इसको हमें ना पीसना ही है बाद में। तो यहाँ पर हम डाल देंगे इसमें सारा पालक। और पालक डालते ही ये तुरंत ही पानी छोड़ने लगता है, तो इसको थोड़ा सा एक बार उलट पुलट कर देंगे। तो पालक में ना काफ़ी सारा पानी होता है, अगर पानी ऐसे अगर कम है, पानी कम छोड़ रहा है तो ऊपर से भी थोड़ा सा पानी इसमें आप ऐड कर सकते हैं। लगभग आधा गिलास पानी ऐड कर लीजिए अगर जल रहा हो तो, नहीं तो ऐसे ज़रूरत नहीं पड़ती है। अब हम इसको पका लेंगे पाँच से छः मिनट के लिए। और यहाँ पर देखिए पालक काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट हो गया है और मैंने इसमें बिल्कुल भी पानी ऐड नहीं किया है। इसी में काफ़ी सारा पानी छोड़ा था और इसी में मैंने इसको पका लिया था। तो यहाँ पर हो गया है पाँच से सात मिनट तक। पालक काफ़ी अच्छे से सॉफ्ट हो गया। गैस ऑफ कर देंगे और इसको हम पूरी तरह से ठंडा होने देंगे। तो लीजिए यहाँ पर ये पूरी तरह से ठंडा हो चुका है। अब हम इसको डालेंगे मिक्सर जार में। तो इसको अच्छे से ठंडा होने दीजिएगा, गरम गरम आपको नहीं पीसना है।
तो इसको हम डाल देते हैं यहाँ पर मिक्सर जार में और सारा डाल देंगे यहाँ पर और ये जो पानी है ना, ये भी हम डाल देंगे इसमें, साथ में ही सारा डाल देंगे। तो देखिए अभी भी इसमें ना काफ़ी सारा पानी बचा हुआ है क्योंकि पालक में ना काफ़ी सारा पानी होता ही है। अब हम ढक्कन बंद करेंगे और बहुत ही बढ़िया तरह से इसको पीस लेंगे। बहुत ही फाइन पीसना है आपको। तो यहाँ पर देखिए मैंने पालक को काफ़ी अच्छे से पीस लिया है और काफ़ी बढ़िया पेस्ट यहाँ पर बन गया है। एकदम स्मूथ रखना है इसको। और यहाँ पर देखिए मैंने 300 ग्राम पनीर लिया है और इसको ना मैंने ऐसे क्यूब्स में कट कर लिया है। अब अपने मनपसंद शेप में इसको कट कर सकते हैं। इसके बाद वापस से मैंने कढ़ाई लिया है और एक चम्मच यहाँ पर हम डालेंगे सरसों तेल और एक बड़ा चम्मच इसमें हम डालेंगे देसी घी। आप चाहे तो सिर्फ़ तेल से या सिर्फ़ घी से भी बना सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर दोनों चीज़ लिया है और इसके बाद सात से आठ लहसुन को मैंने बारीक काट लिया था। लहसुन को हल्का सा ब्राउन होने देंगे, इसके बाद हम डालेंगे इसमें हरी मिर्च। तो यहाँ पर मैं चार हरी मिर्च को ना बीच से कट करके दे रही हूँ, उसमें डाल रही हूँ। दोनों चीज़ों को पकने देंगे और इसके बाद गैस के फ्लेम को लो करेंगे या फिर बंद कर लेंगे। इसके बाद आधी छोटी चम्मच यहाँ पर मैंने डाला है कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। तो ये डालने से पहले ना गैस को ऑफ़ कर लीजिए या फिर बिल्कुल लो कर लीजिए, इससे ना कलर बढ़िया आता है। तो ज़्यादा नहीं, आधी छोटी चम्मच डाला है मैंने। और इसके बाद यहाँ पर हम डाल देंगे पिसा हुआ पालक, मिक्स करेंगे और एक मिनट तक पकाएँगे इसको। अब हम इसमें पानी डालेंगे। तो जितनी ज़रूरत हो आपको उतना पानी इसमें डाल लीजिए। मैंने यहाँ पर लगभग डेढ़ गिलास पानी डाल दिया है और मैंने मिक्सर जार को धो करके भी डाल दिया क्योंकि काफ़ी सारा उसमें साग बचा हुआ था, तो धो करके मैंने डाल दिया है। इसी के साथ यहाँ पर हम इसमें पनीर डाल देंगे और मिक्स कर लेंगे। अब हम इसको लो फ्लेम पे तीन से चार मिनट के लिए पकने देंगे। तो यहाँ पर देखिए तीन चार मिनट हो चुका है और ये तैयार है। और देखिए काफ़ी ज़्यादा थिक हो गया पहले से। और लास्ट में यहाँ पर हम डालेंगे पचास ग्राम क्रीम या फिर दो बड़ा चम्मच। क्रीम की जगह आप घर की मलाई भी ले सकते हैं और मलाई ले रहे हैं तो आप फ्रेश मलाई लीजिएगा, ज़्यादा दिन का ना हो। गैस ऑफ़ कर देंगे और इसको पाँच से दस मिनट ठंडा होने देंगे, इसके बाद सर्व करेंगे। तो लीजिए यहाँ पर मैंने सर्व कर लिया है और देखिए यहाँ पर बिल्कुल dhaba style में ना palak paneer तैयार है। इसको आप रोटी या चावल के साथ खाइए, काफ़ी ज़्यादा मज़ेदार लगता है। और देख रहे बिल्कुल लग रहा है ना dhaba जैसा। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आया हो। पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।